श्री राम। आ, काम वाम सब ठीक ठाक चल रहा है और सुबह का टाइम है, मौसम बहुत ही अच्छा है। और आज का जो वीडियो होने वाला है ना दोस्तों, आज का वीडियो होने वाला है हमारे राजू भाई के लिए। राजू भाई हमारे कोयम्बटूर से हैं। अगर कोयम्बटूर के बारे में मैं आपको बताऊं तो दक्षिण का क्षेत्र है और राजू भाई से जितनी मेरी टीम की बात हुई है उन्होंने बताया है कि एक काफ़ी मिलनसार है और उनको एक बेस की ज़रूरत है। अब उसमें क्या है कि वो निष्कर्ष नहीं निकाल पा रहे हमारे राजू भाई कि किस तरीके का बेस उन्हें चाहिए, किस प्राइस सेगमेंट में वो लेंगे। एक्चुअली उनके पास ना अभी हाई और मिड तो है, कहानी में काफ़ी अंदर आ गए, कहानी से वापस आते हैं। सबसे पहले दोनों हाथ जोड़ के सभी भाइयों को मेरा राम राम और जय श्री राम। तो आज की वीडियो का श्री गणेश करते हैं राजू भाई के दिए हुए सवालों के साथ। राजू भाई को ना एक ऐसा बेस चाहिए था जो कि पावरफुल हो, बजट के अंदर हो और स्टार्टिंग के लिए अच्छा हो। तो काफ़ी सारे बेसों को देखने के बाद, समझने के बाद, प्राइस सेगमेंट को समझने के बाद ना तो राजू भाई की समझ में कुछ आ रहा और ना ही हमारी टीम के समझ में कुछ आ रहा। अब वो टीम से जो क्वेश्चन है वो हमारी तरफ को मूव हो गया, यानी कि मेरे पे क्वेश्चन आ गया कि भैया राजू भाई को क्या दिया जाए। तो आपको पता है कि अब राजू भाई से डायरेक्ट बात करना और समझाना, टीम ने पूरे एफर्ट किए होंगे, नहीं समझ पाए। तो मेरे पास कुछ ऐसे ऑप्शन थे जो कि मैं आपके साथ में साझा करूंगा। देखिए मेरे पास ना कई सारे ऑप्शन थे, एक तो इम्पोर्टेड में था, दूसरा जो प्लाई आती है साउंड ग्रेड प्लाई उसमें था, तीसरा एक होती है मैन्युफैक्चरिंग जो कि अच्छी क्वालिटी की अच्छी प्लाई के साथ में कराई जाती है, हम लोग भी वो कराते हैं, लेकिन आज उसके बारे में चर्चा नहीं है, चर्चा है राजू भाई के बेस के बारे में। और एक चौथा पॉइंट आता है जहां पर कि डी ग्रेड प्लाई यूज की जाती है और उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे, तो इसको हटा देते हैं। तीन पॉइंट हमारे पास रखते हैं। अब यहाँ पर राजू भाई जो है उनसे जब चर्चा बजट के बारे में की गई तो अंडर वन लाख थे, तो पहला पॉइंट हटा दिया गया क्योंकि जो भी आप समझ के चलिए इंपोर्टेड बॉक्सेस है उसकी जो कॉस्ट है वो काफ़ी हाई चली जाती है और जब कॉस्ट बॉक्स की हाई जाएगी तो स्पीकर भी उसी हिसाब से वहाँ पर लगाना पड़ेगा। तो अब यहाँ पर दो ऑप्शन हमारे पास रह जाते हैं, तो राजू भाई के लिए वो दो ऑप्शन मैं आपको बता देता हूँ। एक्चुअल में क्या ना अभी ना सुबह सुबह का टाइम है और मेरी टीम जैसा आपको पता है कि वैसी है जैसा मैं हूँ, उठाई सफाई धराई चलती रहती है, तो यहाँ भी वही काम चल रहा है। मेरे भाई हैं, बच्चे हैं, वो कर रहे हैं अभी। आओ मैं एक चीज़ दिखाता हूँ आपको, मेरे साथ आओ। एक एक ना ये ये साउंड ग्रेड प्लाई के अंदर बॉक्स है और अभी इसके अंदर मैंने हैंडल वगैरह नहीं टाइट किए हुए थे, तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। एक बार इधर आइए। यहाँ पर आप देखेंगे फ्रंट के अंदर इसमें ना स्पीकर फ्रंट में लगेगा। ये गोल जो कटा हुआ है ना, ये फ्रंट में स्पीकर लगेगा। यहाँ पर इसके हैंडल आ जाएंगे, चार हैंडल आ जाएंगे। ये भी सिंगल है, तो हमने राजू भाई के लिए जो सोचा है क्राइटेरिया, वो सिंगल बेस का सोचा है। और जहाँ तक मेरी टीम से बात हुई है, उन्होंने मुझे बताया है कि राजू भाई का जो बजट है वो है सेकंड के लिए ठीक ठाक पड़ रहा है, यानी कि सेकंड के लिए साउंड ग्रेड प्लाई होगी, सीएनसी कटिंग के बॉक्स होंगे और एक इम्पोर्टेड स्पीकर होगा। ये कहानी स्टेप बाय स्टेप है, कोई भी स्टेप छूट जाता है तो शायद ये पूरी जो चर्चा है वो समझ से बाहर हो जाएगी। तो मैं अब इस चर्चा के अंदर आपको जो मैं मुलाकात कराना चाहता हूँ, ये जो दो बेस रखे हुए हैं इनसे मुलाकात करा देना चाहता हूँ। इनकी क्या खासियत है, कौन सा स्पीकर इसके अंदर लगेगा, वो सारी चर्चा मैं आपके साथ करूंगा। तो मैं एक बार इस बेस को यहाँ पर ले आता हूँ। ऋतिक बाबू इसे पकड़ाने एक बार बेस को, अच्छा खासा वेट है, और एक बार इसको ना फ्रंट से ले लेते हैं। ये तो दोस्तों इसके ऊपर ना ये डस्ट के बचाने के लिए रैप किया हुआ है, इसे दोबारा रैप कर देंगे, लेकिन इसे एक बार हम रिमूव कर लेते हैं। सारी की सारी रिमूव करने के बाद ना जो क्वालिटी समझ आ रही है ना, वो वाकई में दिल खुश कर रही है। क्योंकि देखिए मैं आपको सच बताऊं तो ये वाला जो मटेरियल है साउंड ग्रेड प्लाई वाला, ये मैंने अभी खुद भी देखा नहीं था, क्योंकि टीम ने इसे दो चार बार भेज तो दिया, लेकिन हम लोगों ने भी देखा नहीं है इसे। तो आज राजू भाई आपके लिए इसको अच्छी तरीके से देख लेते हैं। राजू भाई मैं आपसे सीधा मुखातिब होता हूँ, ये जो बॉक्स है ये रीवर्स स्पीकर के लिए बनाया गया है। यहाँ पर जो मैं अभी आपको दिखाऊंगा, इसे ओपन करके दिखाऊंगा, लेकिन सबसे पहली जो मेरी इसके ऊपर नजर जा रही है ना, वो सबसे पहले इसके साइज के ऊपर जा रही है। जेन्युइन साइज है। हाइट अगर आप देखते हैं तो तकरीबन, देखिए मैं नाप तोल अभी इंची टेप से नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको वर्बली बताई दे रहा हूँ। इसकी हाइट तकरीबन ढाई फीट है, चौड़ाई इसकी दो फीट है और सीएनसी से बना हुआ है साउंड ग्रेड प्लाई के साथ। अब इसके बाद फिनिशिंग देखिए, अब मेरे पास आइए, मैं आपको क्या फिनिशिंग दिखाता हूँ। ये क्वालिटी देखिए दोस्तों आप, मतलब मैं तो यही कहूंगा कि अगर इसको ये कह दिया जाए ना कि ये इंपोर्ट वाला बॉक्स है तो कहना अतिशयोक्ति नहीं होगी, यानी कि इसको कहा जा सकता है कि इंपोर्ट बॉक्स है, क्योंकि इसका साइज जो है ना मुझे बहुत अच्छा लगा। तो राजू भाई इसके अंदर जो हम लगाने की सोच रहे हैं, जो विचार हमारा है, इसके अंदर 2500 वाट स्पीकर लगाने की सोच रहे हैं, जो कि आपका 18 इंची के अंदर होगा। अब एक बार इसे ओपन कर लेते हैं और ओपन करके देखते हैं कि इसके अंदर जो मैं क्वालिटी की बार बार बात कर रहा हूँ, साउंड ग्रेड प्लाई की बात कर रहा हूँ, वो कैसी है, किस तरीके की नजर आती है। तो एल एन की बोल्ट दिए हुए हैं, एक बार इसकी एल एन की का जो इसका नाप है उसके साइज की की ले लेते हैं, उसे खोलते हैं।
दोस्तों ये अब काफ़ी स्पीड में आप लोगों ने इसे खुलता हुआ देखा होगा। अब मैं एक बार इसको ओपन कर लेता हूँ और ओपन करने के लिए मुझे लगता है कोई ना कोई चीज़ लेके इसको खोलना पड़ेगा। एक बार इसको खोल लेते किसी चीज़ से। आ, राजू भाई देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। अभी जब हम इसे ओपन कर रहे थे ना तो ये जब भी इसके ऊपर फाइनल कोटिंग मारी जाती है तो ये मैं उन भाइयों के लिए बता रहा हूँ जिन भाइयों के पास ये रिवर्स वाला बेस जाता है वो परेशान हो जाते हैं कि किस तरीके से खुलेगा क्या होगा। तो हम लोगों ने सबसे पहले इसका ही गुल्ला है इसको रिमूव किया, उसके बाद में इसको थोड़ा सा एडजस्ट करने के बाद हटा दिया। देखिए इसको मैं एक चीज़ दिखाता हूँ आपको, यहाँ पर भी ना इसको एक्स्ट्रा वो दी हुई है, सपोर्ट दी हुई है, इसकी वजह से जो इसके जो वेट है काफ़ी अच्छा हो रहा है, क्योंकि हमें अपनी बेस के अंदर थोड़ा सा वेट मेंटेन करके चलना पड़ता है, क्योंकि हैवी स्पीकर्स के साथ में हैवी स्ट्रक्चर होना चाहिए। आप मेरे साथ आइए, मैं आपको कुछ चीज़ दिखाता हूँ। सबसे पहले ये पोर्शन आप देखिए, ये वाला पोर्शन जो है, अगर शाइनिंग आप देख रहे हैं ना तो ये प्लाई की शाइनिंग है और ये आपका साउंड ग्रेड प्लाई है जो इसके अंदर यूज़ की हुई है। यहाँ पर आप देखेंगे ये जो गोला कटा है उसकी कटिंग को यहाँ पर यूज़ किया गया है, जिससे कि इसको थोड़ा सा स्ट्रक्चर को और मजबूती मिल जाती है। यहाँ आप देखेंगे ये एल की के जो बोल्ट हैं जो यूज़ किए गए, नट और बोल्ट जो यूज़ किए गए एल के यहाँ पर, इनको हर साइज में दिया हुआ है, क्योंकि स्पीकर अभी यहाँ पर अवेलेबल नहीं था तो इसको थोड़ा सा साइजों को, क्योंकि अभी हमने जल्द में ही ना एक काफ़ी बड़ा डिजास्टर फेस किया है जिसके अंदर की साइज जो है वो आउट हो गया था और उसके चलते हुए जितने का सामान था उससे ज़्यादा का उसके ऊपर खर्चा आ गया। तो मैं उस डिजास्टर से बचने के लिए इसको थोड़ा सा एडजस्टमेंट करा दिया है। बात रही BoX की, अब इस BoX को आप अपने यहाँ पर क्या कहते हैं, इसको अलग अलग नामों से जाना जाता है। हम जो इसे बता रहे हैं आपको रिवर्स बेस है, एक्चुअल में इसमें मैग्नेट ऊपर आएगी, पर्दा नीचे रहेगा और इसका जो प्रेशर है वो आगे से। अभी तक के जो पूरा हमारी जर्नी रही है उसके अंदर जो सिंगल बेस में सबसे अच्छा बेस माना गया है वो ये वाला माना गया है। ये बेस अभी हमने पीछे चार या पाँच साल पहले एक हमारे भाई थे उनको दिया था, तो उन्होंने इसकी इतनी ज़्यादा तारीफ़ की थी कि उसके बाद से ये सिंगल बेस के लिए हमने कंटिन्यू कर दिया कि हमें अगर सिंगल बेस किसी को सजेस्ट करना है, फर्स्ट टाइम यूज़र्स हैं, तो उनको हम यही वाला बेस यूज़ करने के लिए सलाह देते हैं। अब देखिए मैं इसके अंदर जो है ना एक चीज़ और क्लियर कर देना चाहता हूँ, वो चीज़ है बजट से जुड़ी हुई। यानी कि आप समझ के चलिए, सपोज कीजिए एक भाई का जो बजट है वो दस रुपये है, एक भाई का बजट आठ रुपये है, एक का पाँच रुपये है। दो रुपये वाले के बारे में बात इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि देखिए मना मैं बिल्कुल नहीं करूंगा कि आप हल्का वाला ना लें, क्योंकि हर किसी की कैपेसिटी है। अभी आपकी कैपेसिटी पाँच रुपये खर्च करने की नहीं तो आप दो रुपये में खर्च कीजिए, आप अपना काम स्टार्ट कीजिए, पहले अपने पैरों को मजबूत कीजिए, जेब में पैसा लीजिए, उसके बाद में आप काम कीजिए। हाँ, अगर पाँच रुपये वाले की बात करेंगे तो बिल्कुल ठीक बात है, थोड़ा सा काम जो है फिनिशिंग थोड़ी अलग टाइप की दिखेगी, स्पीकर थोड़ा सा मान के चलिए पच्चीस सौ वाट यूज़ हो रहा है, उसकी जगह पे आपको बारह सौ वाट का यूज़ हो जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ी सी एडजस्टमेंट होती है, तो प्राइस थोड़ा अप डाउन हो जाता है। यानी कि अब ये राजू भाई ने जो हमें बजट दिया था उसके अंदर में ये वाला स्पीकर पच्चीस सौ वाट के साथ में अच्छी तरीके से तैयार हो रहा था। यहाँ पर पच्चीस सौ वाट अट्ठारह इंची है, इसको मॉडिफाइड करके इक्कीस इंची किया जा सकता है जैसा कि भाइयों की रिक्वायरमेंट है। लेकिन अट्ठारह इंची मैं सपोज इसलिए कहता हूँ क्योंकि एक तो साइज बड़ा कॉम्पैक्ट हो जाता है, तो अट्ठारह इंची इसलिए हम लोग यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर अट्ठारह इंची का पच्चीस सौ वाट का स्पीकर इसके अंदर लगा लेते हैं, इसको एक बार हल्का सा प्ले कर लेते हैं। उसके बाद में राजू भाई ने जो हमें एक तरीका दिखाया था कोयम्बटूर के अंदर किस तरीके का इन्वायरमेंट है, क्लीननेस ज़बरदस्त, यानी कि आप ये मान के चलिए कि कोयम्बटूर के अंदर जो वेदर था ना, बहुत बेहतरीन वेदर था। अब उसी टाइप का राजू भाई आपके लिए तैयार कर दिया गया है और इसके अंदर में ना ऊपर से कवर भी इसके साथ में आएगा, तो कवर भी मैं आपको दिखा दूंगा, लेकिन पहले इसको तैयार कर लेते हैं पच्चीस सौ वाट के अंदर, फिर इसको चलाते हैं, फिर आपके साथ में साझा। आ, दोस्तों अभी वीडियो बनाने के दौरान राजू भाई को ना एक बार मैंने फिर से कॉल कराया, तो राजू भाई का बजट मैं आपके सामने क्लियर कर देता हूँ। जो पच्चीस सौ वाट के अंदर था, राजू भाई का बजट बिल्कुल फिट आ रहा था, वो अराउंड सेवेंटी फाइव था। सेवेंटी फाइव के अंदर पच्चीस सौ वाट के दो स्पीकर ला के दो बॉक्स तैयार हो रहे थे विद कवर। लेकिन अब राजू भाई ने थोड़ा सा स्लाइटली चेंज कर दिया है। अब राजू भाई को चाहिए चार, और बजट उन्होंने थोड़ा सा बढ़ाया है, ऑब्वियस सी बात है सेवेंटी फाइव से ऊपर गए, लेकिन पच्चीस सौ वाट से थोड़ा नीचे आ गए। तो राजू भाई को अब जो दिया जा रहा है पंद्रह सौ वाट के अंदर दिया जा रहा है, पंद्रह सौ वाट के अंदर चार दिए जाएंगे, लेकिन यहाँ पर हम पंद्रह सौ वाट के अंदर अट्ठारह इंची साइज का जो बेस है वो एक तैयार कर देते हैं। तैयार करने के बाद इसे प्ले करेंगे, प्ले करने के बाद इसका जो प्राइस है मैं आपके साथ में साझा करूंगा। और देखिए सीधी सी बात है, इसमें हम लोग ना तो कोई स्क्रिप्टेड है, ना मेरे पास कोई नियमावली है जिसके अनुसार मैं चलूंगा। मैं वीडियो बना रहा था, बनाते बनाते मेरे को ख्याल आया यार जिन भाई का सामान है एक बार उनसे पूछ तो लेते हैं कि क्या है। जब उनको बताया गया कि भाई इस तरीके से आपके बजट में आ रहा है, वो चार पे शिफ्ट हो गए। अब अगर टोटल आप करते हैं तो सपोज कीजिए छः और छः बारह हज़ार हो गया, वहाँ पर पाँच हज़ार हो रहा था, तो बहुत फ़र्क आ गया। और प्राइस स्लाइटली थोड़ा सा बढ़ा है, ज़्यादा नहीं बढ़ा है, उसकी हम बात करेंगे। लेकिन पहले इसे तैयार कर लेते हैं। तैयार करते हुए मैं आपके साथ रहूँगा, उसके बाद में इसे बजाएंगे, फिर इसकी बात करेंगे प्राइस की। तो आइए चलिए बजाते हैं। साथ में चार बेस के लिए कौन सा एम्पलीफायर दिया जा रहा उसकी भी एक बार हम चर्चा कर लेंगे। तो भाई मैंने जो आपके बजट के अंदर जो इस्तेमाल करना था स्पीकर, वो कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा। एक तो इसे आरसीएफ मॉडल कहते हैं, ये जो मॉडल है इसे आरसीएफ मॉडल कहा जाता है। बास्केट जो है आरसीएफ मॉडल है, बेसिकली जो बास्केट है इसको आरसीएफ मॉडल कहा जाता है। इसकी मैग्नेट का साइज आप देखिए, मैग्नेट का साइज काफी अच्छा है। वॉइस कॉइल इसकी पाँच इंची है और ये आपका पंद्रह सौ वाट का स्पीकर है। अब एक बार इसको फिट कर लेते हैं, एक बार मैं आपको दिखाता हूँ फिट कैसे किया जाएगा। आप इधर आइए, इस स्पीकर को यहाँ पर कुछ इस तरीके से फिट कर दिया जाएगा और फिट होने के बाद कुछ आपको ये इस तरीके से लगेगा। और इसको एक बार फिट करने के बाद प्ले कर लेते हैं और प्ले करने के बाद मैं आपके साथ में साझा करता हूँ इसका प्राइस, क्योंकि मज़ा जब आएगा जब साउंड हम लोग कानों से सुन लेंगे, प्राइस सुनने का मज़ा जब आएगा। दोस्तों अभी जो आपने सुना वो खाली लो फ्रीक्वेंसी थी, यानी कि आपका बेस था, और बेस ज़्यादातर भाइयों की समझ में खाली नहीं आता, क्योंकि कभी भी बेस की जो फ्रीक्वेंसी है आप कानों के अंदर जब तक हमें ना तीनों फ्रीक्वेंसी मैच करके ना है, मिड, हाई और लो, जब तक स्वाद नहीं आता। तो ये तो हमने अभी बेस का जो हल्का सा हमें चेक करना था वो चेक कर लिया। अब एक बार हल्का सा इसको हम बारह इंची का इसके ऊपर लगाते हैं और उसके साथ में थोड़ा सा हल्का सा एक मजा लेते हैं टेस्टिंग का। तो आइए
दीवाना तू मेरी दीवानी, बस ये।
साउंड सुन लिया, साउंड सेटिस्फाइड है। मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत ऊपर के लेवल का साउंड है, क्योंकि अगर देखिए बजट थोड़ा और अच्छा होता तो मैं तो यही कह रहा था भाई से कि पच्चीस सौ वाट के स्पीकर के साथ ही चार बनवाते, लेकिन बजट तकरीबन डेढ़ लाख रुपए हो जाता, कि पिचहत्तर हजार के दो हैं तो डेढ़ लाख पहुंच जाता। लेकिन अब जो ये तैयार किए गए चार, ये आपके नब्बे हजार रुपये, नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ के। क्वालिटी आप देख लीजिए, सेकंड नंबर की क्वालिटी है, फर्स्ट इंपोर्ट होती है, सेकंड है। लेकिन मेरे हिसाब से अगर इसे पॉइंट दिया जाए दस में से साढ़े नौ पॉइंट इसलिए दूंगा क्योंकि एक तो बजट में आ जाता है सभी के, तो एक अच्छी चीज़ है। ये तकरीबन आपको मान के चले पैंतालीस हज़ार में दो कैबिनेट पड़ गए, नब्बे हज़ार के चार हो गए। दोस्तों बात प्राइस की हो चुकी है, लेकिन मैं आप लोगों के लिए एक ट्विस्ट छोड़ जाता हूँ। अगर आपका बजट सेवेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास है तो आप मैसेज कीजिए, पिचहत्तर हज़ार रुपये के अंदर पच्चीस सौ watt imported speaker plus box टेस्टिंग साथ में वीडियो आपके नाम के साथ आएगी। अगर आप टीम से कोऑर्डिनेट करते हैं, टीम को बताते हैं आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। टीम के अंदर काफ़ी लंबी लंबी टीम है, देखते हैं आगे किस भाई के नाम से कौन सी वीडियो आती है। और मैं यही चाहूँगा डिटेल के साथ में वीडियो की जाए। मैं आज की वीडियो के अंदर आपको क्लियरली ये बता देना चाहता था कि आपका बजट एक अच्छे लेवल का है तो आप एक अच्छी शुरुआत कर सकते हैं, एक अच्छा स्पीकर लगा के, एक अच्छा साउंड ग्रेड प्लाई का BoX, यानी कि आप एक धाकड़ धांसू बढ़िया BoX यूज कर सकते हैं अपने बेस के अंदर। आपको अपॉर्चुनिटी है, इंडिया के अंदर किसी भी कोने में आप रहते हैं, आप दिल्ली आइए, मोस्ट वेलकम है। अदरवाइज आपको ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू भी दे दिया जाएगा, लेकिन शर्त यही है पेमेंट फर्स्ट होती है, चाहे कहीं से भी आप लें, देख के लें, सुन के लें, उसके बाद में सामान को लें। राजू भाई कोयम्बटूर वाले, अब मैं आपसे इजाज़त लेना चाहूँगा, मेरा काम यहाँ पर समाप्त हो जाता है। मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, Delhi Vlogs के साथ रहें। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।